तो दोस्तों यहाँ पे Amazon great freedom sale जो है वो आ चुका है। तो यहाँ पे Amazon में बजट फ़ोन से लेके थोड़े से महंगे फ़ोन, हर फ़ोन के बारे में बात करेंगे। और हाँ, मैंने पूरा एक अच्छे से मैंने सेलेक्ट कर लिया है फ़ोन को और आपको एकदम सेलेक्टेड अच्छे फ़ोन ही बताऊंगा इस वीडियो में और आपको सच में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे अगर आपको दस हज़ार रुपये में एक 5G फ़ोन चाहिए जिसमें आठ जी बी का रैम है और एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल मेमोरी हो, ग्लास बैक हो और इंडियन ब्रांड हो, तो यहाँ पे lava storm 5G आप खरीद सकते हो। इस फोन को खरीदोगे आठ एक सौ अट्ठाईस मिलेगा, ग्लास बैक मिलेगा और ये फोन आपको आराम से दस हजार रुपए में देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको दस हजार रुपए के आसपास एक फोन चाहिए तो आप इसके तरफ जा सकते हो। दस हजार दो सौ तीन सौ के साथ आपको ये फोन, क्रेडिट कार्ड ऑफर चल रहा है तो SBI credit card और कुछ कुछ कार्ड में ऑफर्स हैं। मोस्टली SBI के क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड में ही ऑफर है। तो अगर आपके पास SBI card है तो सच में आपका बहुत ज़्यादा पैसा बचने वाला है। अब यहाँ पे दूसरा फोन बताऊं, यहाँ पे हम लोगों को जो दूसरा फोन है वो है iQOO की तरफ से iQOO Z9 Lite 5G smartphone. सारे फोन्स 5G होने वाले, कोई भी 4G phone मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूं। तो ये जो iQOO Z9 Lite 5G smartphone है ना, आपको इसमें डायरेक्ट पांच सौ रुपए का कूपन ऑफ है और कार्ड वार्ड ऑफर लगा के आपको ये फोन दस नौ सौ निन्यानवे रुपए में देखने को मिलेगा, जहां पे आपको छह एक सौ अट्ठाईस का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन आपके पास है। दूसरा ऑप्शन मैं आपको बता रहा हूं जो कि सबसे ज्यादा अच्छा ऑफर मेरे को लगा, बहुत ज्यादा ग्रेट ऑफर इसको बोलना चाहूंगा मैं। यहाँ पे Realme की तरफ से Realme Narzo 70 Pro, Narzo 70 लेना होगा तो ले लेना, बट मेरे को उतना ज्यादा मजा नहीं आया, लेकिन 70 Pro आपको लेना है और उसमें भी दो सौ छप्पन जीबी वाला वेरिएंट लेना है। एक सौ अट्ठाईस में मात्र दो सौ रुपए कम है, दो सौ ढाई सौ रुपए बचाने के चक्कर में आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी मेमोरी जो है वो कम मिलेगा। तो मात्र ढाई सौ रुपए एक्स्ट्रा पे करने हैं और आपको दो सौ छप्पन जीबी वाला फोन देखने को मिलेगा। तो Realme Narzo 70 Pro 5G smartphone आपको लेना है। डायरेक्ट यहाँ पे दो हजार रुपए का कूपन ऑफ आपको देखने को मिलेगा और उसके बाद ये जो फोन है आपको सोलह हजार दो सौ उनचास रुपए में आराम से देखने को मिल जाएगा और साथ में कुछ कार्ड ऑफर कैशबैक होगा तो वो, वो भी मिल जाएगा। तो सोलह हजार रुपए में सबसे बेस्ट फोन मैं बोलना चाहूंगा, क्योंकि यहाँ पे OIS देखने को मिलेगा, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा, मतलब हर चीज इस फोन में आपको देखने को मिलेगा। लाइक एक 15,000 में अच्छा फोन चाहिए तो अगर आप एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला लोगे ना Narzo 70 Pro, तो आपको पंद्रह हजार नौ सौ अंठानवे रुपए पे करने हैं और इसके लिए आपको सोलह हजार दो सौ उनचास रुपए, मात्र ढाई सौ रुपए आपको बचाने हैं। कोई सेंस नहीं बनता, ढाई सौ रुपए दो, दो सौ छप्पन जीबी वाला लो, आपका दिल खुश होने वाला है। और सारे फोन के लिंक डिस्क्रिप्शन में है और Narzo 70 Pro तो ले ही लेना अगर आपका बजट जो है पंद्रह हजार के आसपास है। और फोन वाकई में स्पेक्स के हिसाब से तो बहुत सही है, कोई भी कमी नहीं है फोन में। अब यहाँ पे जो एक फोन है बता रहा हूँ वो सैमसंग की तरफ से, लाइक आपको अगर S सीरीज चाहिए तो Samsung Galaxy S twenty जो वाला फोन है, लाइक S21 FE की बात कर रहा हूं मैं, तो Samsung Galaxy S21 FE triple eight वाला स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्रोसेसर के साथ ये फोन आता है और आपको ये जो फोन है वो देखने को मिलेगा मात्र पच्चीस हजार रुपए में कार्ड वार्ड ऑफर लगा के। तो यहाँ पे छब्बीस हजार रुपए में बिना कार्ड ऑफर के मिल रहा है, तो अगर आपके पास कार्ड है तो आप इसको पच्चीस में ले सकते हो। मेटल फ्रेम मिलेगा, सैमसंग का ओएस मिलेगा, एस सीरीज की क्वालिटी आपको मिलेगी और क्या ही चाहिए। तो अगर आपको एस सीरीज यूज करना है, बजट कम है, तो आप इसके तरफ जा सकते हो। बैटरी थोड़ा सा इसका कम है और बाकी हर चीज इस फोन का बहुत सही है। और ये जो ट्रिपल एट वाला फोन है पिछले साल ही जुलाई में लॉन्च हुआ था, तो अभी इसको लॉन्च हुए एक साल हो गए, तो आप इसके तरफ आराम से जा सकते हो। अब यहाँ पे iQOO की तरफ से एक और फोन है जिसमें आपको अराउंड तेरह हजार एक सौ रुपए का ये फोन आपको देखने को मिलेगा और पांच सौ रुपए का डायरेक्ट कूपन ऑफ देखने को मिलेगा, कोई भी कार्ड वार्ड नहीं लगाना है। तो पांच सौ रुपए का direct coupon off iQOO Z9X के बारे में बात कर रहा हूं और ये फोन आपको तेरह हजार सौ रुपए में देखने को मिलेगा। ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है आफ्टर कार्ड ऑफर, तो आप इसके तरफ भी जा सकते हो। तो यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं पोको की तरफ से आने वाला पोको M6 Pro छह एक सौ अट्ठाईस, M6 Pro 5G होने वाला है। मैंने आपको जैसा कि बताया हर फोन 5G होने वाले हैं मेरे वीडियो में। तो यहाँ पे छह एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला फोन आपको मात्र नौ हजार सात सौ उनचास रुपए में देखने को मिलेगा आफ्टर कार्ड ऑफर हर चीज लगा के। बिना कार्ड ऑफर के भी आपको सही शॉर्ट प्राइस मिलेगा, लेकिन नौ हजार सात सौ उनचास रुपए में एक 5G phone, वो भी छह एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला, तो बहुत सही ऑप्शन है आपके पास Poco M6 Pro। Link description में जाके जरूर से चेकआउट करना, सच में आपको फायदा ही होने वाला है। अब यहाँ पे Vivo T2 Pro बहुत ज्यादा चलता है, लेकिन वो फ्लिपकार्ट में मिलता है और उसका प्राइस में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, लाइक बहुत ज्यादा इस बार डिस्काउंट नहीं मिला है, लेकिन उसका सेम टू सेम भाई है iQOO Z7 Pro 5G smartphone. बहुत अच्छा फोन है, जैसा कि Vivo T2 Pro है, बहुत अच्छा फोन है, कोई भी अंतर नहीं है दोनों फोन में। और iQOO थोड़ा सा गेमिंग सेंट्रिक भी हो जाता है, उसके कैमरा वगैरह भी अच्छे होते हैं। तो iQOO Z7 Pro आप कार्ड वार्ड ऑफर लगा के बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में खरीद सकते हो। बिलीव मी गाइस, मैंने खुद इस फोन को कार्ड वार्ड ऑफर लगा के ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज में खरीदा था, तो अभी तो इसका प्राइस और दो हजार रुपए कम हो गए हैं। तो बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में बहुत अच्छा ऑप्शन है। iQOO Z7 Pro एक कर्व डिस्प्ले के साथ, ग्लास बैक के साथ बहुत बेहतरीन ऑप्शन वाला फोन है। आप इसके तरफ जरूर से जा सकते हो अगर आपको बीस हजार रुपए में वीवो या फिर iQOO का कोई भी फोन अगर आपको चाहिए। जैसा कि आपको पता है दोनों एज ए टीज होते हैं, सेम टू सेम। अब आपको एक टैबलेट चाहिए, लाइक आपको एक पैड चाहिए, तो Redmi Pad 6 बहुत अच्छा ऑप्शन है। मैं इसको एक टाइम में खुद खरीदने का सोच रहा था, जहां पे ये मेरे को आराम से छब्बीस या अट्ठाईस हजार रुपए के समथिंग मिल रहा था, मुझे याद है। और आज इसका जो प्राइस है वो है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। लेकिन आप इस टैबलेट को लाइक आपको आठ दो सौ छप्पन का ऑप्शन मिलेगा, स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी प्रोसेसर देखने को मिलेगा, और आपको ये टैबलेट, आपको ये एकदम गुड लुकिंग टैबलेट, हर चीज है इसमें, कोई भी कमी नहीं है।
तो आपको ये जो टैबलेट है बीस हजार रुपए में आराम से देखने को मिल रहा है विथ कार्ड ऑफर। तो अगर आपको बीस हजार रुपए में एक अच्छा टैबलेट ढूंढ रहे हो आप, तो आप इसके तरफ जा सकते हो। अदरवाइज सैमसंग के टैबलेट भी बहुत अच्छे आते हैं, तो वो भी चेकआउट आप कर सकते हो। अब दूसरा मैं आपको फ़ोन बताता हूँ, टैबलेट मेरे को एक ही पसंद में आया इस टाइम पे, और एक सैमसंग का यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा, वो भी आप ले सकते हो, वो भी बहुत अच्छा टैबलेट है, मैं उसको खुद यूज़ करता हूँ। अब हमारे पास एक महंगा फ़ोन है जो कि iQOO की तरफ से आ रहा है। लाइक इस टाइम पे ना iQOO बहुत ज़्यादा सही चल रहा है और iQOO के अच्छे अच्छे फ़ोन है, लाइक iQOO 12, ये फ़ोन फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में लॉन्च हुआ था, like sixty thousand, fifty seven thousand rupees में मिलता था, बट आप इस फ़ोन को इस टाइम पे फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ में खरीद सकते हो। बहुत अच्छा फ़ोन है, प्रोसेसर वगैरह, मेटल फ्रेम, बस कर्व डिस्प्ले नहीं है, लेकिन एक प्रीमियम स्मार्टफोन है। लाइक अगर आपको पाँच पचास हज़ार रुपये का एक एंड्रॉयड फ़ोन चाहिए तो आप इसके तरफ भी एक बार चेकआउट कर सकते हो, वरना हमारे पास सैमसंग गैलेक्सी एस ट्वेंटी फोर भी अवेलेबल है, तो उसके तरफ भी एक बार चेकआउट कर लेना, बट वो थोड़ा महंगा जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको एक अच्छा फ़ोन रिकमेंड किया है। एक फ़ोन है जिसका नाम है नोकिया, जो कि अभी एच एम डी बन गया है और अपने असली नाम पे वापस आ गया है। लाइक इसको एच एम डी ही पहले ऑपरेट कर रहा था, जब से नोकिया बंद हुआ था उसके बाद से इसको स्टार्ट किया था उन्होंने, तो अब खुद अपना नाम यूज़ कर रहे हैं ये लोग। तो दोस्तों इस फ़ोन को आप दस हज़ार रुपये समथिंग में खरीद सकते हो, लाइक ग्यारह हज़ार आपको पड़ जाएगा। तो छः एक सौ अट्ठाईस मिल रहा है, आठ एक सौ आठ दो सौ छप्पन का भी इसमें ऑप्शन है, तो इग्नोर ही करो, छोड़ो। अब यहाँ पे एक और फोन है, तो यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टी फाइव एक स्मार्टफोन है। लाइक एम थर्टी फाइव की तरफ आप जा सकते हो। सत्रह हजार रुपये आपको मिलेगा, कार्ड वार्ड ऑफर लगा के थोड़े बहुत ऑफ और ऑफर है, कूपन वूपन भी इसमें अवेलेबल है। तो आपको अगर ये फ़ोन चाहिए, लाइक अगर ये सोलह में मिलता है तो बहुत अच्छा है, क्योंकि स्टार्टिंग में सोलह में बिका था बट मिला नहीं था, सत्रह में लोगों ने खरीदा था इसको। और एक सैमसंग की तरफ से एक और फ़ोन है जिसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी एम फिफ्टीन। मैंने खुद इस फ़ोन को बारह हज़ार रुपये में खरीदा था, जब ये लॉन्च हुआ था तो तेरह हज़ार रुपये में चार्जर भी फ्री में दे रहा था। तो अभी बारह हज़ार रुपये में विथआउट चार्जर बहुत बुरा डील नहीं है, बहुत अच्छा डील है, क्योंकि मैंने खुद बारह हज़ार रुपये में खरीदा था। तो आप इसके तरफ भी जा सकते हो, बहुत अच्छा फ़ोन है। अब यहाँ पे एक और फ़ोन है जिसका नाम है OnePlus Nord C E four. OnePlus Nord C E four एक बहुत अच्छा फ़ोन है, अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड अगर आप ढूंढ रहे हो, और ये फ़ोन आपको इस टाइम पे देखने को मिलेगा बाईस हज़ार सात सौ या फिर चार सौ निन्यानवे समथिंग रुपीज़ में। साढ़े बाईस हज़ार रुपये में मैंने इस फ़ोन को खुद पच्चीस हज़ार रुपये में खरीदा था, लेकिन मेरे को ईयरबड्स फ्री मिला था, वो अलग बात है, तो सेम सेम सा हो गया था, बट अभी भी बहुत अच्छा ऑफर है, विथ कार्ड ऑफर आप इसको बाईस पाँच सौ में ले सकते हो। OnePlus Nord C E four एक बहुत अच्छा फ़ोन है, मैंने खुद पर्सनली उसको यूज़ किया है, तो आप मेरा review भी देख सकते हो। तो बस गाइस इस वीडियो में इतना ही। मैंने हर अच्छे फ़ोन को सेलेक्ट करके आपको बताया है, और अगर आपको भी कोई फ़ोन पसंद में आ रहा है, मुझसे छूट गया, तो आप कमेंट करके बता सकते हो। अगर आपको कोई भी लाइक डिस्कस करना है किसी के बारे में, किसी स्मार्टफोन के बारे में, तो आप मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज भी कर सकते हो, कमेंट भी कर सकते हो, तो मैं ज़रूर से ट्राई करूंगा रिप्लाई करने का। तो इस वीडियो में इतना ही, और सारे जो डिवाइस का लिंक है amazon link, वो डिस्क्रिप्शन में है, आप डायरेक्ट जाके चेकआउट कर सकते हो, आपको सर्च वगैरह करने की, ढूंढने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आपको तो शो हो ही रहा होगा क्या क्या ऑफर है, क्या चीज़ है। और एक और आपके लिए रिक्वेस्ट है लाइक कि आप जो भी फ़ोन खरीदो, जो भी फ़ोन मेरे वीडियोस देख के आप खरीद रहे हो, तो प्लीज़ एक बार अपने रिक्वायरमेंट को चेक कर लेना और आपके वो रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर रहा है या फिर नहीं। लाइक आप दूसरे यूट्यूबर्स की या फिर कहीं से भी, मेरे में चैनल में भी सारे फ़ोन के वीडियो पड़े हैं, तो आपको जो जो चाहिए वो उस फ़ोन में अवेलेबल है या फिर नहीं, तो एक बार प्लीज़ review देख लेना, देन उसके बाद बाय करना, ताकि आपका भी बाद में मन में कोई प्रॉब्लम ना रहे या फिर आपके मन में कोई बात ना रहे और आप एक अच्छा अच्छा फ़ोन जो आपको चाहिए वैसा फ़ोन आपको मिले। बस इस वीडियो में इतना ही।